Aajtak radio सुनता है सारा जहां।
Gyan dhyaan.
बाहरी भीतरी अशांति की वजह से ज़्यादातर देश अपनी डिफेंस बजट को बढ़ाते जा रहे हैं। कोई ए देश बी से हथियार और एयरक्राफ्ट खरीदने का करार करता है तो दूसरा कोई देश अपने संसाधनों के जरिए नई missile system और हथियार बनाने में जुटा हुआ है। 8 सितंबर को इंडियन आर्मी और DRDO यानी defence research and development organisation ने एक मिसाइल का सक्सेसफुल टेस्ट किया जिसे QRSAM कहा गया। टेस्ट सफल रहा और इसे आने वाले दिनों में सेना को सौंप भी दिया जाएगा। लेकिन सवाल है कि QRSAM missile है क्या और इसकी ताकत कितनी है, साथ ही पहले से मौजूद मिसाइल से किस तरह ये अलग है। आज gyaan dhyaan में बात इसी पर। नमस्कार, ये है gyaan dhyaan और मैं हूँ खुशबू। दरअसल ओडिशा के चांदीपुर में मौजूद इंटीग्रेटेड टेस्टिंग रेंज यानी ITR से 8 सितंबर को 6 मिसाइलें दागी गईं। मिसाइलों को दागने के दौरान देखा गया कि क्या वो तेज़ स्पीड से आ रहे हैं टारगेट पर या सटीक ढंग से हमला कर पाती हैं या नहीं। अलग अलग सिचुएशन जो जनरली दुश्मन देश की ओर से अडॉप्ट किए जाते हैं उनको मात देने में ये 6 missile system कितने फिट बैठते हैं। पाया गया कि QRSAM यानी quick reaction surface to air missile ने एक्यूरेसी के साथ टारगेट पर हमला किया। QRSAM की खासियत और ताकत क्या है बता रहे हैं aajtak.in में assistant editor Richik Mishra.
Quick reaction surface to air missile, मतलब ये हो गया कि एकदम से रिएक्ट करने वाली, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल। अच्छी बात यह है कि इस मिसाइल की स्पीड बहुत अच्छी है और बहुत खतरनाक है। मतलब ये मैक 4.7, मतलब ध्वनि की गति से करीब करीब 5 गुना ज्यादा स्पीड में चलती है मिसाइल ये। और साधारण भाषा में कहें तो 5757 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम गति है। रेंज इसकी जो है वो 3 से 30 किलोमीटर है, यानी कि ये बेसिकली बनाया जा रहा है हवाई सुरक्षा के लिए, एयर डिफेंस के लिए। सीमाओं पे तैनात कर दें, दुश्मन का कोई विमान, हेलीकॉप्टर, फाइटर जेट या ड्रोन आता है तो 3 से 30 किलोमीटर के दूरी पे ये मार के उसको गिरा देगा। और ऊंचाई की अगर बात करते हैं तो ये 98 फीट की ऊंचाई सबसे कम है। मतलब अगर 98 फीट की ऊंचाई तक भी कोई टारगेट आता है दुश्मन का तो वो उसको मार गिराएगा। और अधिकतम 33,000 फीट है, मतलब जिस ऊंचाई पे आमतौर पे हमारे कमर्शियल प्लेन्स होते हैं, विमान होते हैं, जो यात्री विमान होते हैं वो उड़ते हैं। तो ये है आपका QRSAM। और इसको लॉन्च करने के लिए लॉन्चर ट्रक होता है, उसमें 6 ट्यूब्स होती हैं, मतलब एक ट्रक के ऊपर से 6 मिसाइल दागी जा सकती है।
चूंकि भारत के पास हर तरह की मिसाइल मौजूद है, कम दूरी से लेकर आधी दुनिया तक पहुंचकर टारगेट करने वाली पृथ्वी, धनुष, अग्नि मिसाइल से लेकर शौर्य और सागरिका तक लंबी सूची है। और ब्रह्मोस के बारे में तो आप जानते ही हैं, ये मिसाइल दुनिया की सबसे तेज़ उड़ने वाली सुपरसोनिक मिसाइल है। भारत में बने इस मिसाइल के 7 वेरिएंट मौजूद है। इन सब की स्पीड 3700 किलोमीटर प्रति घंटा के करीब और इनकी रेंज 290 से 600 किलोमीटर तक है। ये सभी मिसाइलें भारतीय थल सेना, वायु सेना और जल सेना में सर्विस दे रही हैं। ऐसे में सवाल है कि अग्नि से लेकर ब्रह्मोस मिसाइल तक जब हमारे पास मिसाइल की एक लंबी लिस्ट है, उसमें ये QRSAM missile क्या ऐड करेगा और किस तरह के सिस्टम की अभी भी हमें दरकार होगी, इसके बारे में बता रहे हैं ऋचिक।
जहां तक बात रही कि ये क्या ऐड करेगा, इसकी जरूरत क्यों है, शॉर्ट रेंज की मिसाइलों का फायदा ये होता है कि कम कीमत में बनती हैं, मारक क्षमता अधिक होती है, आसानी से डिप्लॉय की जा सकती हैं कहीं भी और हवाई हमले से सुरक्षा प्रदान करती हैं। तो मान लीजिए कोई और वेरिएंट हमारे पास है, उसकी मिसाइलें खत्म हो गई हैं, तो हम इसको यूज कर सकते हैं। इसकी खत्म हो जाती है, हम किसी और वेरिएंट की यूज कर सकते हैं। अब जैसे एक खबर ये भी है कि पृथ्वी की फैमिली जो है, पृथ्वी मिसाइल्स की जो पूरी फैमिली है, पूरा ट्री है, उसकी जगह बहुत जल्दी प्रहार और प्राणाश करके सॉलिड फ्यूल मिसाइल्स आने वाले हैं। अब ये आएंगे तो ऑब्वियस सी बात है नई तकनीक के साथ आएंगे। फ्यूचर जो है वो ये है कि हमें छोटे हथियारों की जरूरत ज्यादा पड़ेगी, जो छोटे भी हों और घातक भी हों। जैसे अभी जिस मिसाइल से, हेल फायर से ISIS और तालिबान के आतंकियों को मारा गया है, अमेरिका ने मारा है, वो मिसाइल भी बड़ी अच्छी है कि उससे कोलेटरल डैमेज नहीं होता, ज्यादा लोग नहीं मरते, जिनको मारना है सिर्फ वही मरेंगे। तो इसलिए ऐसे मिसाइलों का डेवलपमेंट जरूरी है और अपने पास होना चाहिए।
तो ये था पॉडकास्ट gyaan dhyaan. आज के पॉडकास्ट में इतना ही। कोई और विषय हो जिस पर आप gyaan dhyaan चाहते हो तो हमें लिख भेजिए radio@aajtak.com पर। आप हमसे व्हाट्सएप के जरिए भी जुड़ सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9953323303। इस gyaan dhyaan के लिए रिसर्च किया था शुभम तिवारी ने और साउंड मिक्सिंग कर रहे थे अमृत रज्जी। किसी और पॉडकास्ट में आपसे होगी मुलाकात, तब तक के लिए आप सुनते रहिए aajtak radio. नमस्कार।